इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी solo post shoe ने दशमलव 5 mg tablet md एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसे short term anxiety, चिंता और अनिद्रक का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है यह मस्तिश्क में विशिष्ट receptor site से बध होता है और मस्तिश्क को शांत करता है इसलिए यह मस्तिश्क को प्रभावी तरीके से आराम प्रदान करता है solo post shoe ने दशमलव 5 mg tablet md खाने के साथ या बिना खाना खाय भी लिया जा सकता है हाला कि इसे रोज एक ही समय पर ले क्योंकि यह शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद करता है इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में ही ले क्योंकि इसमें आदत निर्मान की उच्चक शमता है अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले ले और भले ही आप बहतर महसूस कर रहे हों पर इलाज का पूरा कोस पूरा करें आपको अपने डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से मिचली और एंग्जाइटी हो सकती है इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट्स में सिर्दद, बिगड़ा हुआ मांस्पेशी समन्वे, खराब भाशन, मांस्पेशियों में कमजोरी, कामिच्छा में बदलाव और अवसाद शामिल है इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मांसिक एकाग्रता की आवशक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें समभावित साइड इफेक्ट और उन्हें रोकने या उनसे उबरने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें इलाज बन करने के बाद आपको साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं गर्भ धारन करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए आमतोर पर सोलो पोस शून्य दशमलव 5 मिलीग्राम टैबलेट एमडी को अन्य दवाओं के साथ मिलाया जा सकता है लेकिन कुछ दवाएं जिनमें एंटासिड और अलकोहल शामिल हैं वे इसके काम करने के तरीके पर प्रभाव डालते हैं और इससे साइड इफेक्ट की संभावना बढ़ सकती हैं अगर आप लंबे समय से इस दवा का सेवन करते आ रहे हैं तो बलाट और लिवर फंक्शन की नियमित निगरानी की आवश्यक्ता पर सकती हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज्यादा जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें जिससे आपको भविश्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहें धन्यवाद